मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैसे हम UPPSC के लिए 2024 और RO/ARO के लिए अपने करंट अफेयर जो हैं उसको प्रिपेयर करें। तो इसमें हम क्या करेंगे कि UPPSC के लिए जो आपका पीसीएस का पेपर होता है उसमें हम प्रीलिम्स और मेंस दोनों के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, हिंदी और इंग्लिश में RO/ARO के Current Affairs. और दूसरी चीज़ हम डिस्कस करेंगे कौन सा आपको सिंगल सोर्स यूज करना है जिससे आपके सारे करंट अफेयर प्रिपेयर हो जाएं। और हम मेंस के लिए भी जो करंट अफेयर की स्ट्रैटेजी है वो डिस्कस करेंगे। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम ये डिस्कस करेंगे, मैं आपको एक सोर्स दिखाऊंगी जिससे 100% क्वेश्चन आए हैं, 100% जिस सोर्स से क्वेश्चन आए हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी विद PROOF। तो आप लास्ट तक जो है वीडियो को देखिएगा। ओके, तो सबसे पहले हम प्रीलिम्स के लिए देख लेते हैं। तो प्रीलिम्स के लिए देखो, अगर आप हिंदी मीडियम से हो तो आप जो है, अगर आप हिंदी मीडियम से हो तो आप क्या है, घटना चक्र प्लस घटनासार, आप ये बुक, ये जो मैगजीन्स आती हैं आप उसको पढ़ सकते हो। देखो, मैं अभी भी आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप जो है मंथली करंट अफेयर जो है उनको पढ़ना शुरू करिए, क्योंकि वो लास्ट में जो आप लास्ट में आप पूरा कंपाइलेशन पढ़ते हैं और लास्ट में जो आप मैगजीन्स के लिए वेट करते हैं वो बहुत फ्रूटफुल नहीं है और वो बहुत डिजास्टर क्रिएट करती है कि आप 15 दिन पहले जो है मैगजीन्स खरीद रहे हैं फिर उनको याद कर रहे हैं, तो वो बहुत डिजास्टर क्रिएट करती है। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप जो है मंथली मैगजीन पे ही स्टिक रहें और उनको ही बार बार पढ़ें और बार बार रिवाइज करें। इंग्लिश मीडियम के लिए क्या है, इंग्लिश मीडियम के लिए आप क्या कर सकते हैं, पहला सोर्स क्रॉनिकल आईएएस, ये पहला सोर्स हो गया। दूसरा सोर्स जो है आपको क्या पढ़ना है, प्रतियोगिता दर्पण या ई दृष्टि में से एक। और यूपी स्पेशल के लिए आप क्या पढ़िए, मैं ACUPPSC जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ यूपी स्पेशल की न्यूज़ क्लिप डलती हैं, आप उसको देख सकते हैं। ये आपका हो गया प्रीलिम्स के लिए इंग्लिश मीडियम के लिए। सिंगल सोर्स की जो बात करें, सिंगल सोर्स, इसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप में से आपको इन तीनों में से कोई सोर्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये सिंगल सोर्स रिफर करेंगे तो आप ACE UPPSC की मंथली जो करंट अफेयर मैगजीन है उनको आप रेफर कर सकते हैं। जो मंथली मैगजीन है वो 40 टू 50 पेजेस की होती है, तो ज़्यादा बल्कि भी नहीं है और सारे आपके करंट अफेयर प्रिपेयर हो जाएंगे। अब देखिए 102 जो है पूरे क्वेश्चंस आए थे, मैं भी आपको दिखाऊंगी कैसे करंट अफेयर से क्वेश्चन आए थे। अभी आप लास्ट तक वीडियो को देखिए। ये आपका हो गया प्री का। मेंस के लिए आप क्या कर सकते हैं, मेंस के लिए आप क्या कर सकते हैं, यूपी स्पेशल के लिए आप ASUPPSC Telegram channel और जो है एडिटोरियल के लिए, एडिटोरियल में आपको कोई भी कोई भी एडिटोरियल अच्छा लगता है, मतलब कोई भी कोई भी ऐसा कोई भी YouTube channel, any YouTube channel जिसका एडिटोरियल आपको अच्छा लगता है, onlyias हो गया, स्लीपी क्लासेस हो गया, और किसी का भी जिसका आपको देखने को अच्छा लगता है उनका आप जो है एडिटोरियल देख लीजिए इसमें। तो यूपी स्पेशल का जो है ASUPPSC Telegram channel पे आपको न्यूज़ क्लिप मिलती हैं, अदरवाइज ये वाली जो है आपको मंथली मैगजीन के अंदर भी ये सारी न्यूज़ क्लिप कवर हो जाती हैं, तो आप वो देख सकते हैं और इस हिसाब से कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये जो है ASUPPSC monthly current affair 40 to 50 pages का होता है। ये आपका जो है PRELIMS COURSE के साथ है, तो ये PRELIMS COURSE के साथ है, इसके साथ। तो इवन अगर आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं, आरओ एआरओ की भी तैयारी कर रहे हैं, ये करंट अफेयर जो मैगजीन है आपके लिए बहुत फ्रूटफुल होगा। तो आप ये करंट अफेयर मैगजीन ले सकते हैं और साथ में ये बाकी ये TEST SERIES और नोट्स हैं। तो ये जो TEST SERIES और नोट्स हैं ये आपको जो आपका पीसीएस एग्जाम है और आरओ आरओ एग्जाम है, दोनों के लिए जो है दोनों के लिए जो है एकदम फ्रूटफुल रहने वाला है और दोनों के लिए आपको काम आएगा। तो ये करंट अफेयर जो है आप इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं। अभी मैं हम जो है बात कर लेते हैं कि वो कौन सा सिंगल जो सोर्स है जहां से 100% जो आपके करंट अफेयर जो है वो कवर होते हैं, तो हम अभी वो देख लेते हैं। डायरेक्ट ये 102 क्वेश्चन प्रिडिक्ट हुए थे टोटल। अब मैं आपको सिर्फ करंट अफेयर के क्वेश्चन दिखाती हूँ कि सिंगल सोर्स जो ASUPPSC की मैगजीन है वहां से जो करंट अफेयर के क्वेश्चन आए हैं। ऑलमोस्ट आपके सारे क्वेश्चन देखिए, ये देखिए, ये ग्रीन हाउस गैस वाला क्वेश्चन है, ये फिस्कल डेफिसिट जो 3.5 वाला, ये डायरेक्ट जो है आपके यूपी बजट के पीडीएफ में था, और ये मैंने जो पीडीएफ है वो यूट्यूब पे भी डाली थी, तो आप वहां से देख सकते हैं। ये पूरा ये जो है जल शक्ति, ये जो है कितना कितना ये किसको क्या मिला है, ये पूरा ये पीडीएफ में, ये एक्सपेंडिचर वाला भी पूरा जो है पीडीएफ में था, ये पीडीएफ यूट्यूब पे भी होगी, तो मैंने यूट्यूब पे भी डाला था। ये बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन, ये यूनियन बजट का कि किसमें कितना है, तो ये प्रधानमंत्री आवास योजना, ये पूरा कंपैरिजन कि किसमें कितना है, किसका वेटेज कितना है, बिल्कुल डायरेक्ट यही क्वेश्चन, बिल्कुल यही क्वेश्चन था। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं, फिर उसके बाद एचडीआई इंडेक्स वाला जो क्वेश्चन है, पीएम गति शक्ति वाला question direct question, mid day meal scheme ये डायरेक्ट क्वेश्चन, वेटलैंड डे ये डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर उसके बाद ये जो प्रोग्राम वाला आया था गंगा एक्सप्रेस वाला, ये डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर उसके बाद स्कीम कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन, सुदर्शन प्रहार जो है ये डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर उसके बाद सोशल प्रोग्रेस प्रोग्रेस इंडेक्स का ये डायरेक्ट क्वेश्चन, निसार सैटेलाइट का ये डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर उसके बाद all the lives we never lived, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हैं कि Anuradha Rai all the lives we never lived in English. फिर उसके बाद हेलीकॉप्टर का आप देख सकते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन तुमकुरा जो कर्नाटका में है। फिर उसके बाद जी ट्वेंटी लोगो वाला, फिर नाटू नाटू वाला, एंड फिर उसके बाद लिथियम वाला ये डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर उसके बाद स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन जो है ये ये direct question, INS Vagir Kalvari class का था ये ये डायरेक्ट क्वेश्चन। फिर उसके बाद जो है एयरलाइन क्रैश जो हुआ था यति, ये डायरेक्ट क्वेश्चन। फिर उसके बाद है प्राइम मिनिस्टर न्यूजीलैंड कौन बने थे, क्रिस हिपकिंस, ये डायरेक्ट क्वेश्चन। UPPSC prelims 2023 का ये जो है। फिर एससीओ फिल्म फेस्टिवल, ये डायरेक्ट क्वेश्चन। फिर उसके बाद उत्तर प्रदेश में 11 जो मीटिंग्स हुई थी, ये डायरेक्ट क्वेश्चन। फिर 12 चीताज वाला जो डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं, मतलब ऑलमोस्ट जो है आ, सारे ही क्वेश्चन जो है वो ACPPSC जो Current Affairs हैं वहां से आपके जो है आ, कवर हो गए। बाकी आप जीएस का तो देख ही सकते हैं। तो मतलब मतलब इतना जो टाइम नहीं है आपके पास, मतलब इतना टाइम नहीं है कि आप जो है इतने ये एक सोर्स से देखो करंट अफेयर प्रिपेयर नहीं होगा। टू बी वेरी ट्रू, एक सोर्स से मतलब अगर आप ये वाले सोर्स करो कि अगर आप ये वाले सोर्स करो तो एक सोर्स से करंट अफेयर प्रिपेयर नहीं होगा। तो ये जो सोर्स है इसमें जो है कम से कम आपका इतना कंसाइज करके इसको बनाया गया है 40-50 पेजेस में कि इसमें 5 टू 6 सोर्सेज हैं और कहीं से भी जो करंट अफेयर है वो आपका लेफ्ट आउट नहीं है। 5 टू 6 सोर्सेज से करंट अफेयर मिला के ये 45 40-50 पेजेस में कंसाइज किया गया है। No one can concise this much, मतलब कोई भी आप कोई भी मैगजीन देखोगे वो इतने पेजेस में कंसाइज करके आपको दे ही नहीं सकता। 40-50 पेजेस में आपको कंसाइज करके सारी मैगजीन्स मिली आपको मिली है मंथली करंट अफेयर। ये आपको आर ओ ए आर ओ के लिए भी यूजफुल होगा और UPPSC के लिए तो यूजफुल है ही।
दोनों के लिए भी, क्योंकि देखो आप ये भी पढ़ना, फिर ये भी पढ़ना, फिर इनको कंसाइज करना, इनके नोट्स बनाना, थोड़ा स्मार्ट वर्क करो ना कि मतलब इतना हार्ड वर्क करने की क्या ज़रूरत है, इतना हार्ड वर्क करने की तो it's better to buy it's better to buy this source, to refer this source. तो ठीक है, अगर जिसको नहीं करना है वो ये जो है ये इसको रेफर कर सकता है। अदरवाइज I suggest you कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं और आपको थोड़ा भी सही लगता है तो I suggest you कि आप इसको रेफर करिए। अदरवाइज जो मेंस है, मेंस का तो मैंने आपको बता ही दिया कि कोई भी यूट्यूब पे एडिटोरियल आप देख सकते हैं एंड यूपी स्पेशल के लिए जो है टेलीग्राम चैनल और ये सब देख सकते हैं। और बाकी मैंने मेंस की स्ट्रैटेजी बता रखी है, बाकी कि मेंस की स्ट्रैटेजी, तो वहाँ से जो है बाकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो ये अभी आप ये सारी चीज़ों को रेफर करें और यहाँ से जो है बहुत सारी चीज़ें जो है आपकी क्लियर हो जाएंगी। Thank you and all the best.